नमस्कार दोस्तों, PAHALWAN GURUDEEN GROUP OF COLLEGE के यूट्यूब चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है। मैं विभा ताम्रकार, राजनीति विज्ञान की प्रवक्ता। यदि आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन बटन अवश्य दबाएँ, जिससे हमारी सारी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचे। आइए दोस्तों, आज हम पढ़ाते हैं न्याय के तत्व। न्याय के कौन-कौन से तत्व हैं, न्याय के सार्वलौकिक और स्थित आधार तत्व। तो न्याय क्या है? न्याय क्या है? यह बहुत कुछ सीमा तक व्यक्ति के अपने विश्वास और अपनी धारणा पर निर्भर करता है। व्यक्ति के विश्वास पर और अपनी धारणा पर निर्भर करता है। फिर भी कुछ ऐसे तत्व हैं जो न्याय की सभी धारणाओं में विद्यमान हैं और जिन्हें न्याय के आधार तत्व कहा जा सकता है। जैसे ब्रेचट ने अपनी पुस्तक पॉलिटिकल थ्योरी में इन आधार तत्वों का उल्लेख किया है। जैसे उन्होंने पहला रखा है सत्य। सत्य पे एक विचारक का विचार है कि न्याय का प्रत्यक्ष संबंध केवल अच्छाई से होता है, सत्य से नहीं। सत्य तो विज्ञान का क्षेत्र है, लेकिन वास्तव में सत्य न्याय का एक बहुत अधिक महत्वपूर्ण तत्व है। क्या सत्य? सत्य न्याय का बहुत महत्वपूर्ण तत्व होता है। वस्तुनिष्ठ रूप में, में न्याय की मांग है कि तथ्यों पर संबंध विषयक अपने सभी कथनों में हम सत्य का प्रयोग करें। वस्तुनिष्ठ रूप में इसका आशय यह है कि विभिन्न व्यक्तियों और वस्तुओं के संबंध में हम यही विचार प्रकट करें जिसे हम ठीक समझें। विशेष रूप में न्याय के प्रशासन में तथ्यों की सत्यता का बहुत अधिक महत्व होता है। न्याय वैसे भी सत्य पर आधारित होता है। यदि हम सत्य के आधार पर न्याय, न्याय दो प्रकार असत्य से भी मिलता है और सत्य से भी मिलता है, लेकिन असत्य कितना भी अड़िग होकर खड़ा हो जाए, लेकिन जीत सत्य की ही होती है। इसलिए न्याय सत्य पर आधारित होता है। न्याय किसी का पक्षपात नहीं लेता है। फिर आता है मूल्यों के आधारभूत क्रम की समानता। विभिन्न मामलों के विषयों में विचार करते हुए हमारे द्वारा न्याय की एक ही धारणा को लागू किया जाना चाहिए। यह नितांत अनुचित होगा कि हमारे द्वारा एक मामले में न्याय की एक धारणा को और दूसरे मामले में न्याय की किसी अन्य धारणा को लागू किया जाए।
कानून के समक्ष समानता या समानता का व्यवहार। एक हेडिंग ये भी आती है कि कानून के समक्ष समानता या समानता का व्यवहार। कानून के सामने सभी समान होने चाहिए। कानून के सामने सभी व्यक्तियों को समान समझना चाहिए और कानून को भी समान सभी को समझना चाहिए और उनके प्रति समानता का व्यवहार किया जाना चाहिए। किसके? कानून के अनुसार। एक ही प्रकार की स्थितियों में मनमाने ढंग से भेद करना अन्यायपूर्ण है। किसी भी व्यक्ति के साथ धर्म, जाति, भाषा, लिंग के आधार पर भेदभावपूर्ण व्यवहार नहीं होना चाहिए। कानून के अनुसार वह व्यक्ति किसी भी धर्म का हो, किसी भी जाति का हो, कि कोई भी उसकी भाषा हो और कोई भी स्त्री या पुरुष हो, इसके आधार पर भेदभाव नहीं करना चाहिए। प्रत्येक व्यक्तियों को उन्नति तथा विकास के समान अवसर प्राप्त होने चाहिए। किसके? कानून के अनुसार। स्वतंत्रता स्वतंत्रता में क्या है कि उचित रुकावटों के अलावा मनुष्य की स्वतंत्रता पर रोक नहीं लगानी चाहिए। जहाँ उचित हो वहाँ उसकी स्वतंत्रता पर रोक लगाए कानून, और जहाँ उचित नहीं है वहाँ व्यक्तियों की स्वतंत्रता पर रोक नहीं लगानी चाहिए। मनमाने ढंग से व्यक्ति की स्वतंत्रता पर रुकावटें लगाना अन्यायपूर्ण है। शासक को अपने स्वार्थ, मतलब राजा को अपने स्वार्थ या शक्ति को बनाए रखने के लिए व्यक्ति की स्वतंत्रता पर कोई रुकावट नहीं लगानी चाहिए। मतलब राजा ऐसा ना हो कि अपने स्वार्थ सिद्धि के लिए ज़्यादा से ज़्यादा शक्ति अर्जित करने के साथ व्यक्तियों की स्वतंत्रता पर रोक लगा दे, तो ये फिर अनुचित होगा। तो न्याय में एक और यह तत्व आता है कि स्वतंत्रता, जहाँ उचित हो वहाँ स्वतंत्रता दो और जहाँ उचित नहीं है वहाँ राजा स्वतंत्रता व्यक्तियों को ना भी दे तो चलेगा। फिर फिर आता है प्रकृति की अनिवार्यताओं के प्रति सम्मान। क्या है? प्रकृति की अनिवार्यताओं के प्रति सम्मान। जो कार्य व्यक्ति की सामर्थ्य के बाहर है और जो कार्य व्यक्ति प्रकृति की ओर से व्यक्ति के लिए असंभव है। इसमें क्या आ रहा कि जो कार्य व्यक्ति की सामर्थ्य के बाहर है और जो कार्य प्रकृति की ओर से व्यक्ति के लिए असंभव है, उन्हें करने के लिए व्यक्तियों को मजबूर करना न्याय भावना के विरुद्ध है। व्यक्ति का सामर्थ्य नहीं है इतना तो उसके प्रति विरुद्ध है। अतः जिन कानूनों या आदेशों का पालन करना मनुष्य के लिए संभव नहीं है, ऐसे कानूनों या आदेशों की अवहेलना करने पर व्यक्तियों को दंड देना या उसकी निंदा करना भी अन्यायपूर्ण है। उदाहरण के लिए बहुत अधिक वृद्ध अंधे या अपंग व्यक्तियों के लिए समाज की दया के आधार पर जीवन व्यतीत करना न्यायपूर्ण है, लेकिन ऐसा व्यक्ति जो शारीरिक और मानसिक दृष्टि से ठीक है, उसके लिए खुद काम करके रोजी मतलब रोजी ही कमाना न्यायपूर्ण है। जो व्यक्ति नहीं कमा सकता है, प्रकृति द्वारा जो अपंग है या वृद्ध है, तो उन्हें इतना बाध्य नहीं किया जाना चाहिए और जो कर सकता है तो उन्हें करने दीजिए। स्थानीय, राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय सभी क्षेत्रों में न्याय को प्राप्त करने के लिए उपयुक्त पांच सिद्धांतों का पालन आवश्यक होता है। तो इस आधार पर मैंने न्याय के बहुत अच्छे तत्वों को आपको समझाया है कि किन किन तथ्यों के आधार पर हमें न्याय करना है और किन किन तथ्यों के आधार पर हमें न्याय नहीं करना है। आशा करती हूँ दोस्तों कि आपको ये भी समझ में आ गया होगा कि न्याय के कौन से तत्व हैं, किन आधार पर हमें न्याय जरूरी है। धन्यवाद।